Bharat के 800 वैज्ञानिक प्रधानमंत्री modi को पत्र लिख रहे हैं कि हमें डेटा दिया जाए ताकि वायरस का अध्ययन कर सके। अब तक इस पत्र पर 900 से अधिक वैज्ञानिकों ने दस्तखत किए हैं। जीन गुरु डेटा ना मिलने की शिकायत कर रहे हैं। जाहिर है इन वैज्ञानिकों को भी यह लगता होगा कि उनके सामने देश के लोग इस तरह तड़पा तड़पा कर मारे जा रहे हैं, मर रहे हैं और वे कुछ नहीं कर पा रहे। 900 वैज्ञानिकों का पत्र लिखना क्या सामान्य घटना है? शाहिद जमील 15 मई तक Indian SARS CoV two genomics consortia INSACOG के प्रमुख थे, अपने पद से इस्तीफा दे दिया। यह कमेटी दिसंबर में बनी थी। रॉयटर्स में 3 मई को छपी खबर के अनुसार इस कमेटी ने bharat में फैले वायरस के बारे में चेतावनी मार्च के पहले हफ्ते में ही सरकार के चोटी के अधिकारियों को दे दी थी। जरूर चेतावनी की लिखित कॉपी होगी, लेकिन bharat की जनता को कैसे मिलेगी? आपको याद होगा कि मार्च के ही पहले हफ्ते में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा था कि bharat में महामारी खत्म होने को है। तो क्या स्वास्थ्य मंत्री को जीनोम कमेटी की चेतावनी नहीं पहुंची? क्या लोगों की जान इतनी सस्ती हो गई है कि इन सब सवालों का ठोस जवाब ही ना आए? सीरम इंस्टीट्यूट के ऑर्डर पूनावाला फाइनेंशियल टाइम्स से कहते हैं कि उन्हें कोई ऑर्डर ही नहीं मिला। हमने सोचा ही नहीं कि एक साल में एक अरब से ज्यादा डोज बनाने होंगे। सबको लगा कि bharat ने कोविड को हरा दिया है। क्या पूनावाला सही कह रहे हैं कि कोई ऑर्डर नहीं था? अच्छी बात है कि इस सच को सामने लाने के आरोप में पुलिस ने पूनावाला को गिरफ्तार नहीं किया है, लेकिन दिल्ली में पोस्टर वाला जेल चला गया है। तो हम ग्लोबल चेन तोड़ने के लिए टीका बाहर भेज रहे थे, क्या शानदार आइडिया है, लेकिन वायरस को अपने यहां समझने के लिए जो सिस्टम है उसको तोड़ने में लगे थे। बहरहाल शाहिद जमील ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। शाहिद जमील ने जिस कमेटी की अध्यक्षता से इस्तीफा दिया है उसका काम है यह पता लगाना कि वायरस कहीं रूप बदलकर जानलेवा तो नहीं हो रहा है। उन्होंने इस्तीफे का कारण नहीं बताया, लेकिन कहा जा रहा है कि मई महीने में न्यूयॉर्क टाइम्स में उन्होंने एक लेख लिखा जिसके कारण दबाव बनाया गया उन पर। इस वक्त जब लोग जानना चाहते हैं कि क्या वायरस और जानलेवा हो जाएगा या कमजोर होगा, इन सब के बीच इसका पता लगाने वाले समूह के प्रमुख को इस्तीफा देना पड़ रहा है। तो शाहिद जमील ने न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखा है कि वैज्ञानिक चाहते हैं कि तथ्यों के आधार पर नीति बने, लेकिन उनकी बातें सुनी नहीं जा रही हैं। Scientist were facing stubborn resistance to evidence based policy making. Jaleel लिखते हैं कि 30 अप्रैल को 800 वैज्ञानिकों ने प्रधानमंत्री से अपील की कि हमें डेटा दिया जाए जिसका हम अध्ययन कर सकें, बता सकें कि भविष्य में क्या होने वाला है और महामारी को रोका जा सके। लेकिन डेटा के आधार पर फैसले नहीं हो रहे हैं, इसलिए bharat ने महामारी नियंत्रण से बाहर हो गई है।
भारत के 800 वैज्ञानिक प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिख रहे हैं कि हमें डेटा दिया जाए ताकि वायरस का अध्ययन कर सके। अब तक इस पत्र पर 900 से अधिक वैज्ञानिकों ने दस्तखत किए हैं। पत्र लिखने वालों में पार्था मजुमदार भी हैं, जिन्हें भारत में जीन गुरु कहा जाता है, जो national institute of biomedical genomics के निदेशक हैं। जीन गुरु डेटा ना मिलने की शिकायत कर रहे हैं। जाहिर है इन वैज्ञानिकों को भी यह लगता होगा कि उनके सामने देश के लोग इस तरह तड़पा तड़पा कर मारे जा रहे हैं, मर रहे हैं और वे कुछ नहीं कर पा रहे हैं। 900 वैज्ञानिकों का पत्र लिखना क्या सामान्य घटना है? पत्र लिखने वाले वैज्ञानिकों में एल एस शशिधर भी हैं, जो Indian Institute of Science Education और रिसर्च में प्रोफेसर हैं। Professor L S Shashidhar International Union of Biological Science के अध्यक्ष हैं। इस स्तर के लोगों को पत्र लिखना पड़ रहा है कि हमें डेटा दिया जाए ताकि हम बता सकें, अध्ययन कर सकें कि यह वायरस भविष्य में क्या रुख लेगा। इस पत्र में तो यह भी लिखा है कि आत्मनिर्भर भारत की नीति के कारण वैज्ञानिक उपकरणों का आयात करना एक जटिल काम हो गया है, काफी समय लग रहा है। इसके लिए मंत्रालयों के सचिव से मंजूरी लेनी पड़ रही है। यही कारण है कि हम टेस्टिंग नहीं बढ़ा पा रहे हैं और ना हम वायरस की सटीक जीन सीक्वेंसिंग कर पा रहे हैं और ना हम वायरस की सटीक जीन सीक्वेंसिंग कर पा रहे हैं। हम मांग कर रहे हैं कि ऐसे अंकुशों को हटा लिया जाए। वैज्ञानिक डेटा ही नहीं मांग रहे हैं, बल्कि यह भी कह रहे हैं कि आत्मनिर्भर भारत की नीति ने उनके काम को कितना धीमा कर दिया है। इसमें एक पॉजिटिव न्यूज है, वो ये कि पत्र लिखने वाले वैज्ञानिकों को जेल नहीं भेजा गया है, पोस्टर लगाने वाले गरीब मजदूरों को ही भेजा गया है। 22 अप्रैल को कैरवन पत्रिका की विद्या कृष्णन रिपोर्ट करती हैं कि कोविड से लड़ने के लिए जो टास्क फोर्स बनाया गया है उसकी एक भी बैठक फरवरी और मार्च में नहीं हुई। इस साल 11 जनवरी को टास्क फोर्स की बैठक हुई, उसके बाद 15 और 21 अप्रैल को हुई। जब तबाही का तूफान आया, फरवरी महीने में जब अमरावती में तेजी से संक्रमण फैला और तालाबंदी हुई, तभी इन वैज्ञानिकों ने चेतावनी दे दी थी। तब भी इस टास्क फोर्स की बैठक नहीं बुलाई गई। कैरवन की रिपोर्ट में यह सब छपा है। एक जानकारी और देता हूं, जुलाई 2020 के बाद से भारतीय चिकित्सा शोध परिषद आईसीएमआर ने 9 महीने तक इलाज का प्रोटोकॉल ही नहीं अपडेट किया। अप्रैल महीने में अपडेट किया गया। अगर यह सही है तो कितनी गंभीर बात है। डर बीजेपी के खेमे में भी है। यूपी के सीतापुर के विधायक राकेश राठौर भी अपना डर बयान कर रहे हैं। जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि यहां का ट्रॉमा सेंटर 5 साल से बनकर तैयार है, चालू क्यों नहीं हुआ? सीतापुर में अखिलेश यादव ने 2016 में एक बड़ा ट्रॉमा सेंटर बनवाया था। इस वक्त जब लोग जगह-जगह अस्पताल की तलाश में मर गए, ऐसी इमारतें खड़ी रह गईं।
हमको जो लिखा पढ़ी के विधायकों की हैसियत क्या है? हम ज़्यादा बोलेंगे तो देशद्रोह राजद्रोह हम पे भी तो लगेगा।
तो आप कहना चाहते हैं कि आप सरकार से अपनी कोई बात नहीं कह सकते हैं?
क्या आपको लगता है कि विधायक कह सकते हैं अपनी बात को?
नहीं, आपने कोई पत्राचार किया होगा।
हाँ, वो तो आपको पता है, इससे पहले कई बार छप चुका, पढ़ चुका, कई बार सोशल मीडिया पे भी पढ़ चुका है, आपको भी पता है, सदन तक उठा।
लेकिन सरकार से अगर आप कहेंगे तो ये राजद्रोह, राष्ट्रद्रोह माना जाता है।
नहीं, मतलब अगर लगेगा कि उनको कि कोई बोल पड़ा तो अब वो नहीं है कि लब है कि आजाद है कहो तो।
प्रधानमंत्री मोदी का बयान आया है कि राज्यों को डेटा नहीं छुपाना चाहिए। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से जारी बयान में जो लिखा है, आप उन पंक्तियों को गौर से सुनें। बयान में कहा गया है कि प्रधानमंत्री ने कोविड और टीकाकरण से जुड़ी स्थिति को लेकर एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें उन्होंने कहा कि राज्यों को अपने प्रयासों का सही नतीजा ना मिलने पर दिखने वाली बड़ी संख्या का दबाव ना लेते हुए पारदर्शी तरीके से अपनी संख्या की जानकारी देने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। ये कौन करेगा? प्रधानमंत्री साफ-साफ कह सकते थे कि मरने वालों का डेटा ईमानदारी से दिया जाए या संक्रमितों की संख्या सही बताई जाए। बस एक जनरल सी बात है। जिन प्रधानमंत्री से भारत के 900 वैज्ञानिक डेटा मांग रहे हैं, डेटा में पारदर्शिता मांग रहे हैं, वही प्रधानमंत्री संख्या को लेकर राज्यों को पारदर्शिता का सुझाव दे रहे हैं। पिछले साल से यह सवाल उठ रहा है कि टेस्टिंग का डेटा नहीं है, मरने वालों की संख्या सही नहीं है, सुझाव दिया जा रहा है। अमल का हाल और हश्र भी देख लीजिएगा। पिछले हफ्ते के प्राइम टाइम में आपने भोपाल से हमारे सहयोगी अनुराग द्वारी की रिपोर्ट देखी होगी। भोपाल के शमशान और कब्रिस्तान के आंकड़ों के हिसाब से 3811 लोग मरे हैं, जबकि सरकारी आंकड़ों में 104 मरे हैं दूसरी लहर के दौरान। क्या प्रधानमंत्री के सुझाव और निर्देश के बाद ये आंकड़े बदल दिए जाएंगे? अनुराग की रिपोर्ट बताती है कि भोपाल के भदभदा शमशान घाट में आज भी अंतिम संस्कार के लिए लंबा इंतजार करना पड़ रहा है, तेरह-तेरह घंटे का इंतजार।